इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Neem Ayu anti dandruff shampoo dandruff, तैलीय और संबंधित जलन के लिए एक क्लींजर है। शैम्पू का नियमित उपयोग रूसी के गुच्छे को दूर करने में मदद कर सकता है और अत्यधिक तेल और रूसी से संबंधित खुजली से राहत दिला सकता है। ये बालों के विकास को बढ़ावा दे सकता है, बालों को चमकदार और रेशमी बना सकता है और खोपड़ी को शुद्ध कर सकता है। प्राकृतिक अवयवों में शीतलन, एंटीसेप्टिक और कसैले गुण भी होते हैं। इसे अनंत मूल, सफ़ेद चंदन, मंजिष्ठा, खादिर, करंजा और नीम से डिमिनरलाइज्ड पानी के साथ बनाया जाता है। यह एक कंडीशनिंग शैम्पू है और एक अलग कंडीशनर की आवश्यकता नहीं है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, डैंड्रफ कम करें। ये शैम्पू डैंड्रफ के गुच्छे को साफ करने में मदद कर सकता है और अतिरिक्त तेल और डैंड्रफ से संबंधित खुजली से राहत दिला सकता है। यह अनंत मूल, सफ़ेद चंदन, मंजिष्ठा और नीम जैसी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बना है। दो, डैंड्रफ से संबंधित खुजली कम करें। अनंतमूल त्वचा के लिए प्रभावी माना जाता है और इसकी जड़ों को बालों और स्कैल्प क्लींजर के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। ये खोपड़ी को भी शुद्ध कर सकता है। सफ़ेद चंदन बालों के स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए रूसी को कम करने और खोपड़ी में अतिरिक्त सीबम स्राव को दूर करने में मदद कर सकता है। तीन, प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट और एंटीसेप्टिक। मंजिष्ठा में एंटीऑक्सीडेंट और कसैले गुण होते हैं। यह अतिरिक्त रूखेपन को कम करने और रूसी और बालों के झड़ने को नियंत्रित करने में मदद कर सकता है। नीम एंटीसेप्टिक है और रूसी को नियंत्रित करने और बालों के विकास को प्रोत्साहित करने में मदद कर सकता है। नीम में एंटीफंगल और एंटीसेप्टिक गुण भी होते हैं। चार, हानिकारक रसायनों से मुक्त। शैम्पू सल्फेट, पैराबिन और अन्य हानिकारक रसायनों से मुक्त है। पाँच, रंगीन और रासायनिक रूप से उपचारित बालों के लिए सुरक्षित। शैम्पू आयुर्वेदिक अवयवों से बना है और रासायनिक रूप से उपचारित बालों पर उपयोग के लिए सुरक्षित है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।